एक मनीशा नाम की लड़की थी अपने घर के पास वाले गाउ में एक स्कूल में पढ़ने जाया करती और तीन हफते से मनीशा हर दिन लेट पहुंचा करती टीचर उसे डाट दी, उसे पनिश्मेंट देती चौते हफते मनीशा स्कूल आई ही नहीं तो सारे लोगों ने सोचा कि उसे डाट पढ़ती थी, पनिश्मेंट मिलती थी शायद इसलिए उसे स्कूल आना बंद कर दिया हो लेकिन पाचपे हफते फिर से मनीशा अपनी क्लास में दिखाए दी आज मनीशा सबसे पहले पहुंची थी क्लास में टीचर ने क्लास में गुस्ते ही, पहले तो उसे सजा दी क्योंकि वो एक हफते तक का स्कूल नहीं आई थी लेकिन फिर उसकी पीट थबतबाते हुए शाबाशी भी दी कि देखा, डांट और पनिश्मेंट का असर देखो आज तो जल्दी आई हो तुम मनीशा ने पूरी क्लास के सामने कहा कि टीचर मैं कुछ कहना चाहती हूँ टीचर ने कहा बिल्कुल मनीशा ने बात करना शुरू किया कहा कि मुझे मेरी मा ने पाल पोसकर बढ़ा किया है मेरा कोई भाई या बहन भी नहीं और पांच हफते पहले नहीं तो खाना बनाना था और आपसे मैं हर दिन जल्दी आ जाया करूंगे ये कहकर मनीशा अपनी जगा पर तो बैट गई लेकिन क्लास में किसी की भी आँख कोरी न बची थी टीचर भी अपने आपको अंदरी अंदर कोसे जा रही थी अर्थात कब-कब ऐसा होता है कि हम किसी से पूछ बैटते हैं आपके शादी नहीं हुई अब तक आपके बच्चे नहीं हैं अब तक ये खटारा गाड़ी चलाओगे नौकरी नहीं लगी अब तक हम तो पूछ बैटते हैं लेकिन उसके दिल पर क्या बीटती होगी कहीं इंसेंसिटिव तो नहीं होते जा रहे हम